पूर्वी मध्य अरब सागर से उठा समुद्री तूफान Ashobaa उत्तर पश्चिमी दिशा की ओर बढ़कर अब Mumbai से 750 किलोमीटर पश्चिम में और Gujarat में Veraval से 520 किलोमीटर पश्चिम दक्षिण पश्चिम में केंद्रित है। ये कल रात तक उत्तर उत्तर पश्चिम दिशा की ओर बढ़ेगा और भीषण तूफान का रूप लेने की इसकी आशंका है। इसके असर से तटवर्ती karnataka, कोंकण, goa तथा दक्षिण Gujarat में अधिकतर जगहों पर बारिश होगी और कहीं-कहीं भारी वर्षा होगी। karnataka, goa और महाराष्ट्र के तटवर्ती इलाकों में 70 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक karnataka, goa और महाराष्ट्र तटों पर समुद्र अशांत रहेगा। इन इलाकों में मछुआरों को अगले 48 घंटों तक समुद्र में ना जाने की सलाह दी गई है। जो मछुआरे पहले से समुद्र में हैं उन्हें वापस लौटने को कहा गया है। एहतियात के तौर पर राज्य के सभी बंदरगाहों पर खतरे का संकेत संख्या दो लगा दिया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवाती तूफान Ashobaa धीमी गति से Oman की तरफ आगे बढ़ रहा है। हालांकि इसकी वजह से Gujarat के समुद्री तट के क्षेत्रों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है।